आज हम कक्षा वार्वी विशा हिंदी आरो भाग दोक अंतरगत पाट को पढ़ेंगे और समझेंगे। चलिए आई पढ़ते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं। कवीता वली। लक्षमन मूर्चा, रामका, बिलाप, गोसामी, तुलसी, दाजी, द्वारा, प्रचित। इसके आगे के जो पध्यान शेंबों मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। और अब जो और बच्चे हुए हैं, जो शेष हैं, उनको हम और पढ़ेंगे समझें। प्रभु प्रलाप, सुनिकान, बिकल, भे, बानर, निकर, आई, गयव, हनुमान, जिमी, करुना, मह, बीर, रस। शब्दात, प्रलाप, तर्कहीन, बचन, प्रभा, बिकल, ब्याकोल, बानर, बंदर, निकर, समू, जिमी, जैसे, मह, में। संदर प्रस्तुत का अभ्यांस, हमारी पाठ पुस्तक, आरोम, संकलित, लक्ष्मन, मूर्चा, और राम का बिला प्रसंग से अवतरित है, इसके रशिता तुलसिदास जी हैं। प्रसंग सोठा चंदिकी प्रस्तुत पंतियों में कविवर तुलसिदास जी ने भगवान श्री राम को एक सामानी मनुस की तरह प्रलाप करते देखकर बानरों के भी व्याकोल होने की बात कही है। साथ ही हनुमान जी के भी संजीबनी बूटी लेकर आने का वर्णन किया है। कभी तुलसिदास जी कहते हैं कि प्रीभाई लश्मन की दशा देखकर प्रभुशी राम अत्यन दुखी हो बिलाप करने लगते हैं। दीरे दीरे उनका विलाप करुना पूर्ण प्रणलाप में परिवर्तित हो जाता है। अनक से करुणा रस की प्रसंग में भी रस प्रगट हो गया है। सुरुदे से पूर्व हनमान जी को संज्वनी बूटी के साथ देखकर कुछी छणों पूर्व उदास और दुखी बानर सेना में न उस्साह का संचार हो जाता है। काबिस अंदर क्राम की लीला का स्वरूप सामाने मनुष्की भाती प्रलाप करने अलद्रिश अत्यंत मार्मिक है। सो उठा छंदे अनुप्रास लंकार की छटा दर्शनी करोनस बिद्वान हैं तस्तम शब्द वल्युक तवधिभासा है प्रसाद गुणे बिम्बियोजना अत्यंत सठीक सार्थक और सजीव है। फिर है हरशी राम भैटव हनुमाना अति क्रतग्य प्रभु परम सुजाना तुरत बैद तबकीन उपाई उठी बैठे लच्मन हरशाई। शुशेन बैद कीन ही किया उपाई हैं उपाई उपचार हरसाई हरशित प्रसंता पूर्वक हिर्दा हिर्दय में सकल सभी कपी बानर ब्राता समू जुन्ड कपी बानर यहां हनमान जी विधी विधी प्रकार लई आबा ले आए। प्रसंग प्रस्तोत्वपाई छंद में कभी तुलसिया जी ने हनमान जी के संजीवनी लाने और प्रभूर राम द्वारा उनके प्रति अपनी प्रतेक्ता प्रगट करने शुशेन बैद द्वारा मुर्षित लश्मन का उपचार करने लश्मन की मूर्षा चूटने और लश्मन के उट खड़े होने पर राम एबं उनकी पूरी सैना के पसंद होने का सजी वर्णन किया है। कभी तुलस्याजी कहते हनुमान जी के सुरुद से पूर्भी वहां पहुच जाने पर चारो और उस्साय का संचार हो गया संजीवनी बूटी लेकर आये हनुमान जी को देखकर भगवान राम अपने स्थान से उठखड़े हुए और हर्षित होकर उन्हें गले लगा लिया भाव है है कि भाता लच्मन की मूर्चा से अधीर व्याकुल हनुमान जी को समय संजीवनी बूटी के साथ लोटता देखकर प्रभु राम अत्यंत प्रसंद हुए प्रसंता पूर्भा की भी हनुमान जी से गले लग कर मिले हनुमान जी से मिलकर अत्यंत ज्यानबान भगव प्रसंता पूर्वक स्वस्त पातर प्रभुराम अपने भाई को क्या करते हैं हिर्दय से लगा कर मिले और मेल मिला आपका यह जो द्रश्य वहां देखकर वहां उपस्ते थे सभी भालू बानर के समू भी प्रसंता से जुम उठे चार और खुशी छा गई राम जी की सेना में पुना उस्साय का संचार हो गया हनमान जी ने सुसेन वेद्ध को उसी प्रकार तथा उसी विदी से वहां पहुचा दिया जिस प्रकार वे उन्हें पहले लेकर के आए थे काबिस वंदर हनमान जी के सुरुदय से पूर्व संजीवनी बूटी लेकर पहुचने पर प्रभु राम क्रतग भाव से उन्हें का करते हैं गले लगा लेते हैं लच्मन के उपचारित होकर स्वस्थ होने पर राम जी एवं उनकी प्रिशंपूर से ना के हर्शित होने का वर्णन है चौपाई छंद है अनुप्रा सलंकार की छटा है प्रसाद गुण का प्रयोग दिश्टब्य है तस्सम शब्दवा लियोग तवदी भाशा है घटना क कुम्ब करन पही आबा विविद जतन करी ताही जगावा जागा निशिचर देखाई कैसा मानहु कालु देह धरी बैसा कुम्ब करन बूजा कहू भाई काही तव मुख रहे सुखाई शब्दार्थ ब्रतांत ब्रतांत बर्णन दसानन याने रावर विशाद दुख सिर्ध सिर्धुना वही आजने के पास विविध विभिन परविध जतन प्रैत्न उपाए करी करें करके ताही उसे जगावा जगाया निशिचर रात में चले रात में चलने वाला राक्षास यहां कुम्ब करन याने कालू काल्व देह शरीर धरी धारन करके बैसा बैठा बूजा पूछा कहो कहो का है क्यों तब तेरा तुम्हारा और आपका संदर प्रस्तुत का अभ्यान से मारी पाठ पुस्ता के आरो में संक्लित लक्ष्मन मूर्छा और राम का बिला प्रसंग से अवतरित है इसके जो रशिता है वो तुलसी दाज जी है प्रसंग प्रस्तुत चपाई छंद में कभी तुलसी दाज जी ने बताया कि रामण को जब लक्ष्मन के स्वस्थ होने का समाचा अप्राप्थ हुआ तो उसने अपना सिर पीट लिया और अपने वल्शाली भाई कुम्ब करण को निद्रा से क्या किये जगा आया ब्याख्या तो उसे आज जी कहते हैं कि लश्मन की मूर्शा टूपने की बासिग्री सभी और जंगल की आग की तरह फैल गई जब यह बात लंका पती रामण तक पहुँची तो वह अत्यंत दुखी हुआ हताशा मैं उसने अपना सिर्फ पीट लिया वर बहुत ब्याकुल होकर अपने भाई कुम्ब करण के पास सायता राप्त करने के लिए आया कुम्ब करण गहरी नीन में सो रहा था रावर ने अनेका नेक प्रत्नों के पश्चात उसे गहरी नीन से जगाया कुम्ब करण जागरत होट बैठा नीन से अचानक उठा कुम्ब करण कैसा दिखाई देता था मानोस्वयम काली शरीद धारन करके बैठा हो रावर को अपने सम्मुख चिंतित परिशान पातर कुम्ब करण ने रावर से पूछा कि हे भाई कहो क्या बात है तुम्हारे मुख सूख क्यों रहे हैं काबिस अंदर लक्ष्मन के स्वस्थ होने का समाचार चारोर जंगल की जो जंगल की आग की तरह फैल गया विशात ग्रस्त रामड की मनुदसा का सजीव चित्रन है कुम्ब करण की शारिक विक्रालता की तुलना यम्रास्य की गई है चौपाई छंद है सिर्धुनना एबं मुख सूखना जैसे मुहावरों का सटी प्रयोग है पुनपुन में पुनरुक्ति प्रकाश लंकार है कुम्ब करण के लिए काल के उद्प्रेक्षा उद्प्रेक्षा लंकार है तस्तम शब्दवली युक्त अबधिभासा बिम्बियोजना तनसर्थी के वम सार्थक है इस प्रकार मैंने आपको यहाँ पर तुलसी राजीजवारा रचित जो लक्षमेन मूर्चा कविता बली के अंतरगत दोहों को पढ़ाया समझाया चौपाईयों को समझाया आप इनको पढ़ेंगे और समझेंगे धन्यवाद बेक्तु झाल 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 झाल